प्रोटीन आपके हर दिन के डाइट का हिस्सा होना चाहिए। प्रोटीन को शारिक विकास के तौर पर जाना जाता है। क्योंकि ये हड्डियों और मानस्पेशियों के निर्मान के साथ ही शरीर के अन्य कारियों में एक एहम भूमी का निभाता है। प्रोटीन के दो उच्छ सोर्सेज में अंडा और पनीर आते हैं, जो आप शायद अक्सर खाते होंगे. लेकिन क्या आपको पता है कि इन दोनों में से कौन सा जाधा पौश्टिक है? अंडा स्वास्थे के लिए बेहत फाइदेमंद होता है और प्रोटीन का एक सस्ता सोर्स है. ये एक सूपर फूड के रूप में भी जाना जाता है और अपने कई स्वास्थे लाभों के लिए भी जाना जाता है. ये वजन घटाने में भी काफी मददकार होता है. एक उबला हुआ अंडा 44 ग्राम पोशक तत्वों से भरपूर होता है जिसमें 5.5 ग्राम प्रोटीन होता है पनीर की बात की जाए तो ये एक बहुत ही लोग प्रिये डेरी उत्पाद है और अंडे की तरह ही पनीर को भी अलग अलग तरीकों से आहार में शामिल किया जा सकता है पनीर में 7.54 ग्राम प्रोटीन होता है और उसके साथ ही कई पोशक तत्वों से ये भी भरपूर होता है अब अगर बात की जाए कि अंडा और पनीर में से कौन सा जादा बहतर होता है तो बता दें कि प्रोटीन के अलावा ये दोनों चीज़े कई आविश्यक पोशक तत्वों जैसे विटामिन B12, आईरन, कैल्शियम और अलग अलग तरह के विटामिन से भरे होते हैं जो हमें फिट रखने और स्वस्थ वजन बनाई रखने में हमारी काफी मदद करते हैं दोनों खादे पतार्थ मान स्पेशों के निर्मान और वजन घटाने के लक्षों को प्राप्त करने में भी मदद करते हैं तो ऐसे में ये बताना असंभव है कि दोनों में से कौन सा ब प्रप्राव ट्राव्टों